आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बात करेंगे दोस्तों Benjamin Netanyahu की, एक बहुत ही स्ट्रांग लीडर, प्रधानमंत्री हैं इजराइल के 2009 से। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करते हैं Benjamin Netanyahu की, तो कल ये लेक्चर मैं 23 मई को रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो 24 मई को यानी कि कल इनके ऊपर मुकदमा चलाया जाना था। क्रिमिनल चार्जेस है भैया, करप्शन के चार्जेस है बहुत सारे, लेकिन बच के निकल गए कोविड की छाया में। बच के तो छोड़िए, प्रधानमंत्री हो गए दोबारा। तो हम Benjamin Netanyahu की बायोग्राफी देखेंगे दोस्तों। कमाल की कहानी है दोस्तों। पहले आर्मी में थे, कमांडो रह चुके हैं ये, स्पेशल फोर्सेस में काम किया है, सायरात मतकाल जो कि बड़ी खतरनाक फोर्स है उसमें इन्होंने काम किया है, बड़े बड़े ऑपरेशन को इन्होंने अंजाम दिया है। हाईली इंटेलिजेंट, काफी पढ़े लिखे, इंटेलेक्चुअल, लेकिन वही है ना कि power corrupts, absolute power corrupts absolutely. तो आज हम इनकी बायोग्राफी को जानेंगे। वैसे हिंदुस्तान के दोस्त हैं बहुत अच्छे, है ना। Benjamin Netanyahu अभी जब भारत आए थे तो आपने देखा था कि कितने जोरों शोरों से मोदी जी से गले लगे थे, ये जादू की झप्पी है ना। और हाँ, एक चीज और, प्रेजेंटेशन, हर जगह प्रेजेंटेशन दिखाते रहते हैं ये, हमेशा अपना लैपटॉप लेके घूमते रहते हैं, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दिखाते रहते हैं। एनीवे, जोक्स अपार्ट, सिडर्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है, दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने कमाल की किताब लिखी है फेलियर टू ट्रायम्फ, इसको StudyIQ की वेबसाइट से प्री बुक करिए। दोस्तों StudyIQ का ऐप आ गया है, इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए, आपको बहुत फायदा होगा। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों अगर हम इनकी बात करें तो इनका जन्म 1949 में हुआ था, इजराइल में हुआ था। उस समय इजराइल बना ही था, 1948 में तो इजराइल बना ही, ठीक है, आपको पता ही है, वो सब मैंने कवर किया दोस्तों। इजराइल पे मेरे कम से कम 15 लेक्चर्स हैं, ठीक है। मैंने हिस्ट्री ऑफ ज्यूज कवर की है, इजराइल पैलेस्टीन में जो ऑपरेशन हुए हैं वो कवर किया है, 6 डे वॉर कवर किया है, उसके बाद यासिर अराफात की बायोग्राफी दोस्तों बहुत कुछ कवर किया है। दोस्तों अरब वर्ल्ड के बारे में 15 क्या 20 लेक्चर्स होंगे, बहुत सारे, operation Entebbe, operation wrath of God, ये सब कवर किया है, है ना। तो Benjamin Netanyahu की बात करें तो इनका जन्म 1949 में हुआ था तेल अवीव इजराइल में, ठीक है। इनके पिताजी प्रोफेसर, अब आपको पता ही है इजराइल में ज्यूज रहते हैं, यहूदी, हिस्ट्री ऑफ ज्यूज कवर की है। एक ऐसी कौम, एक ऐसा ग्रुप जो बड़ा ही बदकिस्मत रहा है, बेचारे जहां पे भी गए इनको मारा गया, हमेशा इनको प्रोसिक्यूट किया गया। जूइश होलोकॉस्ट की बात करें तो इतिहास का सबसे डार्क चैप्टर है, उस पर भी मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है, आप देखिएगा। हिटलर ने जब ज्यूज को एक साइड से मारना शुरू किया था, बहुत गलत है, लेकिन बड़े टैलेंटेड है ज्यूज, हाईली टैलेंटेड। आप देखिए नोबेल प्राइज उठा के आपको ज्यादातर ज्यूज ही मिलेंगे, समझ रहे हैं। एल्बर्ट आइंस्टीन जो है वो भी एक ज्यू थे, वो भी एक यहूदी थे, बड़े टैलेंटेड होते हैं ये, जब इनको मौका मिलता है अपने टैलेंट का प्रमाण दे देते हैं। और इनकी जो फोर्स, इंटेलिजेंस, मोसाद, बाप रे बाप, उनसे तो कोई पंगा ले तो पैलेस्टीनियों ने 11 प्लेयर्स को मार दिया था। ऑपरेशन रैथ ऑफ गॉड मैंने कवर किया है, ठीक है, 1970s में ओलंपिक्स में, ठीक है। 20 सालों तक ढूंढ ढूंढ के मारा, एक एक आतंकी को ढूंढ ढूंढ के मारा मोसाद ने। अगर इनका एक भी इंसान मरता है तो ये बदला लेते हैं, एक भी इंसान नहीं खोते हैं ये, क्योंकि ये जान समझते हैं कि हम बहुत कम है, यहूदी बहुत कम है, तो एक भी गया मतलब बहुत बड़ा लॉस, तो हम तो बदला लेंगे, समझ रहे हैं। और जितनी भी दोस्तों फ्लाइट हाईजैक्स होती हैं या तो ज्यूज हमेशा निशाने पे रहते हैं। आपको पता ही है अरब वर्ल्ड, पूरा अरब लीग बनाया गया ताकि इसराइल से निपट सके। तो अरब वर्ल्ड, अरब इसराइल वॉर जो है वो 1948 से चल रहा है, लेकिन हमेशा इसमें इसराइल ने जीत हासिल की है, ठीक है। तो इसी दौरान नेतन्याहू का भी जन्म हुआ। तीन बेटे थे, तीन बेटे थे इनके, इनके पिताजी के। सेकंड है ये। आपको बता दूं कि इनके बड़े बेटे, बड़े भाई जो हैं योनातन नेतन्याहू, वो भी कमांडो थे, स्पेशल फोर्सेस में वो भी काम करते थे। और मैंने जब ऑपरेशन एंटैब कवर किया था तो मैंने आपको बताया था कि उनकी मौत हो गई थी, वो मारे गए थे ऑपरेशन एंटैब में, और उसका झटका लगा था Benjamin Netanyahu को, ठीक है। बहुत गुस्सा आई थी Benjamin Netanyahu, और तब से जो इनका स्टांस है वो बिल्कुल एंटी टेरर है। तीन किताब लिख चुके हैं Benjamin Netanyahu, कैसे टेररिज्म को रोका जाए, समझ रहे हैं। शुरुआती पढ़ाई इनकी यरूशलेम में हुई, हिस्ट्री ऑफ यरूशलेम मैंने कवर की है, क्रूसेड वॉर कवर किया, सब मैं बताता रहता हूं क्योंकि आप लोग कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं, लेकिन कमेंट बॉक्स और उधर मेरे फेसबुक पेज पे आप लोग पूछते रहते हैं कि सर इस पे लेक्चर बना दीजिए, तो इसीलिए मैं, मैं लेक्चर के साथ ही बताता रहता हूँ, सब कवर किया है मैंने, ठीक है। उसके बाद इनकी जो फैमिली है वो अमेरिका चली गई, कुछ टाइम के लिए अमेरिका में भी रहे, है ना। और फिर हम देखते हैं कि Benjamin Netanyahu ने अपना ग्रेजुएशन पूरा किया। अब इनको बड़ा ही पोलाइट माना जाता था बचपन से ही, इनकी जो टीचर्स थी इनकी बड़ी तारीफ करती थी, ये बताती थी इनकी टीचर्स की बड़े पोलाइट, बड़े शांत, बड़े रिस्पॉन्सिबल, लोगों की हेल्प करने वाले, बड़े चीयरफुल थे Benjamin Netanyahu, बहुत ही अच्छे थे, समझ रहे हैं। अब हम ये देखते हैं कि 1967 में जब इन्होंने अपना हाई स्कूल कंप्लीट किया, बहुत ही कम उम्र थी दोस्तों, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ 18 साल के थे, इजराइल डिफेंस फोर्सेस में आके भर्ती हो गए। इजराइल डिफेंस फोर्सेस में आके भर्ती हो गए। और 1967 में सिक्स डे वॉर भी हुआ, ये आपको याद ही होगा। 1967 में सिक्स डे वॉर हुआ और सिक्स डे वॉर में इजराइल जीता। इजराइल ने जितने भी वॉर लड़े वो जीता। और हम ये देखते हैं कि इसी दौरान 1967 से लेकर 72 तक नेतन्याहू को ट्रेन किया गया। सारात मतकाल में थे बाकायदा, ये डिफेंस फोर्सेस में थे, इनको ट्रेन किया गया और बहुत सारे ऑपरेशंस में इन्होंने हिस्सा लिया। वॉर ऑफ एट्रिशन जो हुआ, योम किपर वॉर, उसमें भी Benjamin Netanyahu ने हिस्सा लिया, यानी कि एक एक्सपर्ट है, ट्रेन्ड एक्सपर्ट है ये, है ना। दुश्मनों का मजा अच्छे से चखाते हैं ये।
लेकिन 1972 में, उन्नीस सौ बहत्तर में इन्होंने अपनी पढ़ाई भी, इन्होंने अपनी पढ़ाई नहीं शुरू की, आर्मी सर्विस को कंप्लीट किया, फिर अमेरिका चले गए। Benjamin Netanyahu highly intelligent person है। इनके प्रोफेसर्स जो हैं वो बताते हैं इनके बारे में कि ये एक ऐसा लड़का है जो हर चीज कर सकता है और इसको पता है करना क्या है, बहुत ही डेडिकेशन है। अब मैं आपको थोड़ा एजुकेशन के बारे में इनकी बताता हूं, देखिए। और इधर एजुकेशन ले रहे हैं, अमेरिका में एजुकेशन ले रहे हैं और साथ साथ मिलिट्री में भी काम कर रहे हैं। इजराइल में ऐसा हो सकता है, ठीक है, आप इजराइल में देश की सेवा कर सकते हैं। तो इधर एजुकेशन ले रहे हैं, साथ साथ मिलिट्री में भी काम कर रहे हैं, तीन चीजें एक साथ कर रहे हैं। Benjamin Netanyahu ने उन्नीस सौ बहत्तर में एमआईटी से, एमआईटी में पढ़ना शुरू किया, ठीक है, आर्किटेक्चर इन्होंने पढ़ना शुरू किया। उसके बाद उन्नीस सौ तिहत्तर में योम किप्पुर वॉर हो गया, फिर चले गए वापस अमेरिका, अमेरिका सॉरी इजराइल, वहां पे इन्होंने लड़ाई की और योम किप्पुर वॉर में भी इजराइल की जीत हुई, आपको पता ही है। फिर अमेरिका आ गए वो वापस, फिर अमेरिका में दोबारा इन्होंने अपनी पढ़ाई जो है वो रिन्यू की 1975 में, और 1976 में इन्होंने अपनी मास्टर्स डिग्री जो है वो ली 1976 में। फिर ये पीएचडी करने लगे। लेकिन उन्नीस सौ छिहत्तर में दोस्तों ऑपरेशन एंटेब हुआ, जिसमें नेतन्याहू के बड़े भाई योनातन नेतन्याहू की मृत्यु हो गई थी। अब अभी ऑपरेशन एंटेब के बारे में मैं आपको बताता हूं। ऑपरेशन एंटेब पे पूरा सेपरेट लेक्चर है, आप देख लीजिएगा। आपको पता ही है कि युगांडा में उस समय इदी अमीन थे। इदी अमीन की बायोग्राफी मैंने कवर की है, वो इंसान जो इंसानों को खाता था। इदी अमीन जो थे इतने खतरनाक इंसान, बाकायदा युगांडा में तो उन्होंने लोगों को एकदम जेनोसाइड चला के रखा था, कत्लेआम मचा के रखा था इदी अमीन, खूंखार इंसान। देखिएगा उनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, है ना। तो इधर इदी अमीन थे युगांडा में, और इधर प्लेन को पूरा बाकायदा हाईजैक कर लिया, ठीक है, युगांडा के एयरपोर्ट पे। अब युगांडा में लाया गया, प्लेन को हाईजैक किया है, और उसमें ज्यादातर यहूदी थे, ज्यूस थे। उनको बचाने के लिए ऑपरेशन एंटेब चलाया गया। मैंने बताया ना कि ज्यूस जो हैं, एक भी अगर आप यहूदी को मारेंगे तो वो बदला लेंगे, और यहां तो बहुत सारे यहूदियों की बात थी, तो पूरे प्लेन को हाईजैक कर लिया गया। लेकिन इनकी जो स्पेशल फोर्सेस हैं ये युगांडा में गई, किसी को पता नहीं चला, कानो कान खबर नहीं हुई, युगांडा में गई। और उसके जो लीडिंग ऑफिसर थे वो थे योनातन नेतन्याहू, जो कि Benjamin Netanyahu के भाई थे। ये थे लीडिंग ऑफिसर, और मार के आए वहां पे। युगांडा में जो फोर्सेस थी, जो आतंकी थे, उन सबको मार के आए। अब उसमें पैलेस्टीनियों का भी सपोर्ट तो सब मैंने कवर किया दोस्तों, देख लीजिएगा, ऑपरेशन एंटेब पूरा कवर्ड है, लाखों लाखों लोगों से देख चुके हैं। उनको मार के सबको छुड़ा के लेके आए। लेकिन इसमें दोस्तों योनातन नेतन्याहू की मृत्यु हो गई इस जो मुठभेड़ में। अब ये जब हुआ तो बहुत ज्यादा दुख हुआ Benjamin Netanyahu को कि ऐसा कैसे हो गया, समझ गए।
बड़ी मेहनत की है Benjamin Netanyahu, ये तो आपको मानना पड़ेगा। Benjamin Netanyahu ने आपको पता है अपना ग्रेजुएशन कोर्स जो है, ये जो एमआईटी से किया है इन्होंने, मास्टर डिग्री ली, ये चार साल का होता था, इन्होंने सिर्फ और सिर्फ दो साल में पूरा किया है। इतने टैलेंटेड थे, तीन चीजें एक साथ कर रहे थे Benjamin Netanyahu, एक पढ़ाई कर रहे थे, समझ रहे हैं, फिर उसके बाद पीएचडी भी कर रहे थे, पॉलिटिकल साइंस से पीएचडी, जब इनके भाई का देहांत हो तो या हार्वर्ड से पीएचडी कर रहे थे, और उसके बाद आर्मी में भी थे, आर्मी में जब इनके देश की जरूरत पड़ती थी तब ये जाते थे, इतना कुछ कर रहे थे, समझ रहे हैं। इनको प्यार से बीबी बुलाया जाता है, बी आई बी आई, ठीक है। ये सब कुछ हुआ। फिर फाइनली दोस्तों ये अपनी पढ़ाई पूरी करके अल्टीमेटली कुछ टाइम तक इन्होंने बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप, क्योंकि बड़े इंटेलिजेंट थे, ग्रेड्स इनके बहुत जबरदस्त थे और टॉपर थे Benjamin Netanyahu, टॉपर रहे हैं, ठीक है। तो भैया मैनेजमेंट की डिग्री और भी बहुत सारी डिग्री, तो जितनी कंपनीज थे वो नेतन्याहू के पीछे पड़ गए कि आप हमारे लिए काम कर लो। तो बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप में इन्होंने काम किया। उसके बाद इन्होंने सब कुछ छोड़ के ये वापस इजराइल आ गए। अब जब ये इजराइल आए तो ये बहुत ज्यादा दुख था इनको दोस्तों, बहुत ज्यादा दुख था इनके भाई का जो देहांत हुआ, अपने भाई से बहुत क्लोज थे ये। और Yonatan Netanyahu anti terror institute उन्होंने बनाया, जो एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन थी। कैसे टेररिज्म को स्टडी करना है ये नेतन्याहू बताते थे। मैंने बताया ना Benjamin Netanyahu टेररिज्म के बिल्कुल खिलाफ है, है ना। इन्होंने तीन किताब खुद भी लिखी है टेररिज्म से कैसे फाइट की जाए। उन्नीस सौ चौरासी से लेकर उन्नीस सौ अट्ठासी तक नेतन्याहू जो थे वो यूनाइटेड नेशंस में एम्बेसडर रहे, ठीक है। और उन्नीस सौ अट्ठासी में ये पॉलिटिक्स में आते हैं। तो ये एक आइडियल सिचुएशन है। मेरा भी आपको यही बोलना है, जो भी पॉलिटिक्स ज्वाइन करना चाहता है बेटा बहुत अच्छे से पढ़ाई करो, अपना स्टेटस बना लो। ये जो बोलते हैं ना कि पॉलिटिक्स में आने के लिए सपोर्ट की जरूरत होती है, नहीं तो पैसे की जरूरत होती है, रबिश, ऐसा नहीं है। It's not like that. The thing which you need is knowledge and your status, that matters. आपको अच्छा स्टेटस बनाओ, नॉलेज गेन करो। जितने भी पॉलिटिशियन है ना, जो महान लोग हैं, ना ही उनके पास सपोर्ट था, ना ही उनके पास पैसा था, वो जमीन से उठे हैं। देख लीजिए, इतिहास गवाह है, जो उनका नाम हुआ है, चाहे वो अटल बिहारी, भारत में अटल बिहारी वाजपेयी हो, नरेंद्र मोदी हो, या कितने भी, कितने विंस्टन चर्चिल हो गए, ठीक है। हालांकि उनके पास तो बहुत ज्यादा पैसा था, लेकिन बहुत बड़े-बड़े जो पॉलिटिशियंस रहे हैं, विंस्टन चर्चिल का मैंने क्यों नाम ले लिया, हालांकि उसकी भी बायोग्राफी मैंने कवर की है, लेकिन वो इंसान मुझे पसंद नहीं है, बिल्कुल भी वो पसंद नहीं है। तो बड़े-बड़े पॉलिटिशियन जो है ना, वो जमीन से उठ के आए हैं। तो Benjamin Netanyahu को भी तो कोई सपोर्ट तो था नहीं, ना कोई पॉलिटिकल करियर था, लेकिन पढ़े लिखे बहुत थे, डिफेंस फोर्सेस में काम कर चुके थे, पॉलिटिक्स में आ गए।
पॉलिटिकल पार्टी ने इनको हाथों हाथ ले लिया। उन्होंने उस समय की लिक्विड पार्टी, ठीक है, जो कि इसराइल की बहुत बड़ी पार्टी है, इस पार्टी को ज्वाइन किया, Likud party. National Liberal Movement, जो कि एक सेंटर राइट पार्टी है, ठीक है, सेंट्रिस्ट है बेसिकली, एक सेक्युलर पार्टी है। 1973 में इसको मेनाशेम बेगिन, जो कि प्रधानमंत्री भी रहे हैं, याद है ना भैया, 1973 में, देखिए मेनाशेम बेगिन का नाम बहुत बड़ा है। अभी इसराइल की <laughs> फिर वही बात आ जाएगी, मैं अपना थोड़ा लेक्चर कहीं और ले जाऊंगा, बट चलो यार, एक्चुअली प्रॉब्लम ये होती है कि जब भी किसी इंसान का नाम आता है तो मैं उसकी तरफ मुड़ जाता हूं, तो अब मैं कोशिश करूंगा ये ना हो। वैसे ठीक भी है, 360 डिग्री आपको ओवरव्यू मिलता है, क्या दिक्कत है, मतलब आपको जानने को मिलता है, जितना ज्ञान ले लो उतना अच्छा है, है ना। मुझे जब मैं जब कोई लेक्चर लेता हूँ, बस जितना है आपको बता दूं। तो मेनाशेम बेगिन का थोड़ा सा मैं आपको उनके बारे में बता देता हूं। मेनाशेम बेगिन वो इंसान है जिनको नोबेल पीस प्राइज मिला अनवर सादत के साथ। अब अनवर सादत कौन है? इजिप्ट के प्रेसिडेंट थे ये, जिनको असैसिनेट कर दिया गया था। अनवर सादत की बायोग्राफी इजिप्ट का इतिहास पूरा अवेलेबल है। 1978 में इजराइल और इजिप्ट ने पीस ट्रीटी कर ली थी ना, कैंप डेविड अकॉर्ड 1978 में, जिसकी वजह से अनवर सादत को मार दिया गया था कि हम यहाँ पे इतने सालों से लड़ रहे हैं इजराइल से और तुम जाके वहां पे पीस ट्रीटी साइन कराए। अभी रुको बताते हैं। 1981 में दोस्तों खत्म कर दिया था अनवर सादत को, गोलियों से भून दिया था 6 अक्टूबर, ठीक है। और इधर मेनाशेम बेगिन को भी नोबेल पीस प्राइज मिला। तो उन्हीं की पार्टी थी लिक्विड पार्टी, इसमें Benjamin Netanyahu की एंट्री हुई। अब वहां पे जो इनकी पार्लियामेंट है उसको नेसेट कहते हैं, ठीक है, नेसेट कहते हैं। और उसके बाद इनको शुरू में फॉरेन मिनिस्टर बनाया गया, चुनाव लड़े, जीत के आइए। लेकिन फिर हम देखते हैं कि इनको कुछ और अच्छी पोजीशंस दी गई। लेकिन उन्नीस सौ बानवे में, 1992 में हम ये देखते हैं कि जब लिकुद पार्टी की हार हुई तब नेतन्याहू को एक मौका मिल गया। मौका इसलिए मिल गया, जब किस कोई हारता है ना, तब क्या होता है कि क्यों हारा, और अगर जो मतलब उसके अगर वैलिड रीजंस होते हैं, ठीक है, अच्छा इसकी वजह से हारी तो ये कमजोर कड़ी है, इसको हटाओ मुझे लेके आओ। तो Benjamin Netanyahu तो शुरू से ही चाहते थे कि वो प्रधानमंत्री, देश की कमान उनके हाथ में है, और ये उनको मौका मिला उन्नीस सौ छियानवे के Israel legislative assembly, Israel legislative election के, ठीक है। इजराइल के जब 1996 के इलेक्शन हुए तब इनको प्रधानमंत्री कैंडिडेट बनाया गया, डिस्पाइट बहुत लोग इनको अपोज भी कर रहे थे। देखिए इजराइल की जो पॉलिटिक्स है ना, वहां पे जो पार्टी जीत के आती है किसी को बहुमत नहीं मिलती। चलो मुझे बताओ कनेसेट में जो इनकी पार्लियामेंट में कितनी सीटें हैं, कितनी सीट हैं, चलो कमेंट बॉक्स में बताओ ये बात। तो वहां पे किसी को बहुमत नहीं मिलती, ठीक है, वहां पे हमेशा कोलिशन गवर्नमेंट बनती है, गठजोड़ की सरकार, कभी भी किसी को बहुमत मिलती ही नहीं, बड़ी दिक्कत है वहां पे। इसीलिए वहां पे जो कनेसेट का टर्म है वो चार साल का है, लेकिन वो चार साल कभी पूरे ही नहीं हो पाते, कभी दो साल में। यू वोंट बिलीव कि अभी मैं Benjamin Netanyahu की बायोग्राफी इसीलिए कवर कर रहा हूं, एक साल में पिछले अप्रैल से लेकर अभी तक तीन बार चुनाव हो चुके हैं और चौथी बार भी हो ही जाते, चौथी बार भी हो ही जाते अगर कोलिशन नहीं होता। अभी हम उसकी बात करेंगे, समझ रहे हैं, तो, तो वर्ल्ड रिकॉर्ड हो जाता है एक तरीके से। तो हम यहां पे बात करते हैं लिक्विड कैंडिडेट की, मतलब लिक्विड पार्टी। तो उन्नीस सौ छियानवे में इनको प्रधानमंत्री बनाया गया।
और उसके बाद ये प्रधानमंत्री रहे, तीन साल तक ये प्रधानमंत्री रहे, है ना। लेकिन इनका जो टेन्योर है, पहली बात ये ओस्लो अकॉर्ड को बिल्कुल अपोज करते थे। देखिए पैलेस्टीन को लेके इनका, अभी ओस्लो अकॉर्ड पे आता हूं, पैलेस्टीन को लेके इनका क्या रुख है। इजराइल और पैलेस्टीन में जन्मों जन्मों की दुश्मनी आपको पता ही है, 1948 से शुरू हुई। इजराइल ने पैलेस्टीन की जमीन जो है वो हड़पनी शुरू की 1919 वर्ल्ड वॉर वन के बाद। और उसके बाद अभी अगर हम बात करें तो इजराइल ने मतलब पूरा पैलेस्टीन, जहां पैलेस्टीन था पूरा वहां पर इजराइल बना दिया, है ना, धीमे धीमे करके। और अब जो बचा कुचा एरिया है वो भी इजराइल ले लेगा, ऐसा ही लग रहा है, गाजा पट्टी और इधर। तो हम ये देख रहे हैं कि इजराइल और पैलेस्टीन की दुश्मनी है, है ना। अब उन्नीस सौ तिरानवे में ओस्लो अकॉर्ड हुए। ओस्लो में क्या था? इस अकॉर्ड में यह था कि पहली बात तो पैलेस्टीन को आप रिकॉग्नाइज करो। इजराइल क्या हुआ कि इजराइल में एरिया दे दिया, इतना एरिया पैलेस्टीन का, इतना आपका, बहुत हो गया लड़ाई, क्योंकि इससे पहले पैलेस्टीन जो है वो लड़ाई कर रही थी इजराइल से कि हम पूरा एरिया लेके रहेंगे। अब इस अकॉर्ड को Benjamin Netanyahu ने बिल्कुल नकारा। साथ ही साथ Benjamin Netanyahu का यह रहा है, उन्होंने एक स्पीच दी थी, ये, ये बोलते हैं हमको पैलेस्टीन से कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए पैलेस्टीन और इजराइल का जो इशू है ये बड़ा खतरनाक है और बड़ा कॉम्प्लेक्स है, ये तभी सॉल्व हो सकता है, इजरायली भी आतंकवाद से पीड़ित है, है ना। जब Benjamin Netanyahu का आपको बता दूं कि इस आतंकवाद की वजह से Benjamin Netanyahu की कुर्सी छिन गई थी। 2000 में जो इलेक्शन हुए थे ना, नेतन्याहू हारे थे। क्यों? क्योंकि 1996 से लेकर 1999 तक लगातार बॉम्बिंग्स हो रही थी, सुसाइड बॉम्बिंग्स हो रही थी। तो आतंकवाद से इजराइल भी पीड़ित है और आतंकवाद से पैलेस्टीन भी, तो दोनों को टेबल पे आना होगा, रास्ता निकालना होगा, वरना कोई फायदा नहीं है। तो पैलेस्टीन की बात करें तो नेतन्याहू का यह मानना है कि पैलेस्टीन को हम ऑटोनॉमी सब दे देंगे, लेकिन उसको हमारे अंडर रहना होगा, यरूशलेम हमारा है, हमको दे दो। अब यरूशलेम के बारे में दोस्तों आप देख लीजिएगा, वहां से क्रिश्चियनिटी, जुडाइज्म और इस्लाम तीनों का पवित्र स्थान है वो, है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट। अल अक्सा और पूरा वो सब खैर मैंने कवर किया है, चलिए मैं नहीं थोड़ा भटकूंगा, ठीक है, तो देख लीजिएगा। तो यहां पे हम ये देख रहे हैं कि 1996 में इनको प्रधानमंत्री बनाया गया, लेकिन पैलेस्टीन को लेकर इनका नजरिया बिल्कुल नहीं बदला, ठीक है, पैलेस्टीन को ये बिल्कुल ऑटोनॉमी देना ही नहीं चाहते थे, है ना। और उसके बाद जैसा कि मैंने बताया कि 1996 में भी जब इनकी पार्टी आई तो इनको बहुमत नहीं मिली थी, लेकिन उन्होंने गठजोड़ करके पार्टी बना ली। ये सेकंड थे, ठीक है, सेकंड थे एक्चुअली। <laughs> शिमोन पियर्स की इजराइल की लेबर पार्टी जो थी उनको बहुमत मिली थी, है ना, लेकिन बनी नेतन्याहू की सरकार, क्योंकि उन्होंने जो राइट विंगर्स हैं उनको गठजोड़ करके उनको मतलब यहां पे हम देखते हैं कि पार्टी बना ली, है ना, और नेतन्याहू की सरकार आ गई। लेकिन तीन ही साल रहे बस, ज्यादा वक्त तक नेतन्याहू रहे नहीं, है ना। इनकी पार्टी को हरा दिया, 2000 में इलेक्शन हुए, 1999 में इलेक्शन हुए इनफैक्ट, ठीक है, और हरा दिया। Benjamin Netanyahu का काफी क्रिटिसिज्म भी होने लगा था। फ्री मार्केट में बिलीव करते हैं वैसे Benjamin Netanyahu, बहुत सारे देशों को इन्होंने न्योता दिया। जब ये प्रधानमंत्री रहे तो नेतन्याहू ने बड़ा रिफॉर्मेशन अच्छे से किया, ठीक है, अभी भी अगर आप इजराइल देखें दोस्तों तो इजराइल इतना समृद्ध इसीलिए है, अगर अगल बगल अनस्टेबिलिटी है, लेकिन इजराइल में बिल्कुल स्टेबिलिटी है क्योंकि सरकार बड़ी स्ट्रांग है। इजराइल में एक चीज है, एक स्कीम है। स्कीम क्या मतलब उनका एक उसूल है, ऐसे हम आपस में लड़ते रहेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे हम बिल्कुल आपस में लड़ते रहेंगे। वहां पे बहुत सारे मल्टी पार्टी सिस्टम है इजराइल में, वो आपस में लड़ती रहती है, लेकिन जब देश की बारी आएगी ना तो हम सब एक हो जाएंगे। ये कोविड नाइनटीन में बिल्कुल इसका प्रत्यक्ष एग्जाम्पल अभी देखने को मिला है। तो इजराइल में अगर देश की बारी आती है तो सारी पार्टीज एक हो जाती है, क्योंकि उनको पता है कि यहूदी अलग नहीं रह सकते, पहले अलग थे तो क्या हालत हुई। तो फ्री मार्केट में बिलीव करते हैं। इजराइल में बहुत इन्वेस्टमेंट होता है भैया, जो चिप्स है ना वो सब, जो ये सेमीकंडक्टर चिप्स है वो सब इजराइल में बनाई जाती है, ठीक है। बहुत प्राइवेट कंपनीज इजराइल से ही काम करती हैं। क्यों? क्योंकि यहां की मार्केट पॉलिसी बहुत अच्छी है। Benjamin Netanyahu बोलते हैं कि आओ, जिसको जो इनोवेशन करना है, मेरा देश खुला है, आओ इनोवेशन करो, हम पैसा देंगे। इसीलिए Benjamin Netanyahu की जो पॉलिटिक्स है वो काम करती है, है ना। इसीलिए इनको 2009 से लेकर अभी तक बार बार चुन के भेजा जा रहा है, डिस्पाइट की करप्शन चार्जेस बहुत है। और 1999 आते आते भी इन पे बहुत सारे करप्शन चार्जेस लगे, समझ गए। अब उसके बाद इन्होंने कुछ वक्त के लिए, जब 1999 में ये हारे तो कुछ वक्त के लिए इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया, ठीक है। लेकिन दोबारा ये पॉलिटिक्स में आए। तो हम ये देखते हैं कि फिर इन्होंने इलेक्शन लड़ा, लेकिन उसमें भी इनको कुछ खास यहां पे सक्सेस मिली नहीं, ठीक है ना। मतलब पहले इन्होंने रिटायरमेंट लिया, दोबारा पॉलिटिक्स में आ गए जब इनको लगा कि अब पॉलिटिक्स बढ़िया है, मतलब हम कर सकते हैं, लेकिन अपने आप को as a prime ministerial candidate जो है वो नहीं दिखा रहे थे। ये इन्होंने दोस्तों 2007 के बाद करना शुरू किया। 2007 में Benjamin Netanyahu को लिक्विड पार्टी का चेयरमैन बना दिया, ठीक है। अब 2009 में जो चुनाव हुए, उन्होंने उसमें नेतन्याहू ने बोला कि मुझे बनना है प्रधानमंत्री, तो ये लिक्विड पार्टी की तरफ से प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट थे। अगेन इनकी पार्टी <laughs> जीती, लेकिन फिर बहुमत नहीं, बहुमत कभी मिली ही नहीं लिक्विड पार्टी को, फिर बहुमत नहीं मिली, फिर इन्होंने गठजोड़ करके सरकार बना ली और 2009 से लेकर अभी तक नेतन्याहू जो है वो प्रधानमंत्री हैं, समझ गए। Benjamin Netanyahu को जब 1996 में प्रधानमंत्री बनाया गया था तो ये यंगेस्ट थे, यंगेस्ट इजरायली प्राइम मिनिस्टर रहे हैं ये, समझ रहे हैं। तो ये सब कुछ। फिर 2013 में दोबारा इलेक्शन हुए दोस्तों। 2013 में दोस्तों जब इलेक्शन हुए, 2013 के इलेक्शंस भी इन्होंने जीते। पहला टर्म इन्होंने कंप्लीट कर लिया, 2013 में इलेक्शन हुए, फिर ये जीते, लेकिन फिर यहां पे देखते हैं कि इनको बहुमत नहीं मिली, फिर गठजोड़ करके इन्होंने सरकार बनाई, फिर सरकार बनाई। 2015 में फिर इनकी सरकार गिर गई, है ना। ये सब होता रहता है इसराइल में, बहुत आम बात है। दोबारा इलेक्शन हुए, तीसरा टर्म अगेन 2015 में चुन के आए, ठीक है। फिर चौथा टर्म 2019 में इलेक्शन हुए, चौथी बार में ये चुन के आए, लेकिन अगेन इनको बहुमत बिल्कुल नहीं मिली। अब प्रॉब्लम क्या हो रही है दोस्तों, प्रॉब्लम ये हो रही है कि 2019 आते आते इनके ऊपर करप्शन चार्जेस लगने लगे कि इन्होंने भयंकर करप्शन किया है। इनके ऊपर केस 1000, केस 2000 डाला गया, तीन केसेस में इनको चार्ज किया गया बाकायदा। और 2020 जनवरी 2020 आते आते इनके ऊपर चार्ज ऑफिशियल हो गए कि इन्होंने कुछ कंपनी से फेवर्स लिए हैं, खूब भर भर के पैसे लिए हैं और कंपनीज को भी फेवर किया है। ये करप्शन चार्जेस बाकायदा इनके ऊपर लगाए गए और अगर ये चार्जेस साबित हो जाते तो इनको 10 साल की सजा है, समझ रहे हैं, 10 साल की इनको सजा हो सकती है। और ये पहले सिटिंग प्राइम मिनिस्टर हैं जिनको क्राइम के लिए चार्ज किया गया है, ठीक है। ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस भी तो हुए हैं ना भैया। यहां पे बकायदा 2014 में जो ऑपरेशन, क्या नाम, ऑपरेशन का नाम भूल गया मैं, ठीक है, वो जो ऑपरेशन चलाया गया पैलेस्टीनियों के लिए, गाजा पट्टी में आप देखिए क्या भयंकर वॉयलेंस हो रहा है, लोगों को मारा जा रहा है उठा उठा के, है ना, उनको फर्क ही नहीं। यहां पे इजराइल फोर्सेस भी कोई कम नहीं है, ये लोग भी ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस, और इसका श्रेय किसको जाता है? इसका श्रेय भैया कौन है पीछे? Benjamin Netanyahu, समझ रहे हैं। तो इसीलिए तो बोल रहे हैं ना, पैलेस्टीन और इजराइल दोनों को टेबल पे आना पड़ेगा। अब दोस्तों जब 2019 आता है, करप्शन चार्जेस बहुत, यहां पे पार्टीज को मौका मिल गया इनके ऊपर, इनके खिलाफ आवाज उठाने के लिए। इसी वजह से दोस्तों एक पार्टी है बहुत important, blue white party. Blue white party के जो लीडर हैं बड़े फेमस, बेनी गैंट्स, आपने शायद उनका नाम सुना हो। ब्लू व्हाइट पार्टी ने क्या किया, सारी पार्टी जो लिक्विड पार्टी के खिलाफ है उन सबको इकट्ठा किया, खड़ा कर दिया Benjamin Netanyahu, और लोगों का सपोर्ट भी था। You will be surprised to know, जब 2019 में इलेक्शन हुए थे, ये 2019 में अप्रैल में इलेक्शन हुए, 35-35 सीटें ब्लू व्हाइट पार्टी को भी 35 और लिक्विड पार्टी को भी 35 सीटें मिली। दोबारा जब सितंबर में दोबारा इलेक्शन हुए, ठीक है, कोई भी मेजोरिटी सरकार किसी की नहीं आ पाई। दोबारा यहां पे इलेक्शन हुए दोस्तों सितंबर में, उसमें पता है ब्लू व्हाइट पार्टी को कितनी सीटें मिली थी? 36 सीटें, 36 या 35 ज्यादा मिली थी, और लिक्विड पार्टी को 32। फिर तीसरी बार इलेक्शन हुए अभी दोस्तों अप्रैल में ही तीसरी बार, फिर अप्रैल में की कभी, हाँ, मतलब अभी इलेक्शन दोबारा, मतलब तिबारा हुए, समझ रहे हैं, तीसरी बार इलेक्शन हुए, लेकिन उसमें भी किसी की सरकार नहीं बन पाई, ठीक है। तो हम यहां पे देखते हैं कि यहां पे जो ब्लू व्हाइट पार्टी के लीडर है बेनी गैंट्स, उनको बहुत बढ़िया मौका मिल गया कि हम Benjamin Netanyahu को इन चार्जेस में घेर लेंगे, और घेर ही लिया था। नेतन्याहू निपट ही गए थे एक तरीके से, है ना, उनको साइडलाइन कर ही दिया था, लेकिन आ गया कोविड, कोविड 19 आ गया। अब जब कोविड 19 आया दोस्तों, तो इनके ऊपर जो मुकदमा चलना था 24 मई को ही दोस्तों ये क्रिमिनल ट्रायल होना था, ये डिले हो गया। Benjamin Netanyahu को बहुत मंजे हुए खिलाड़ी हैं, इनको हराना इतना आसान नहीं है, है ना, ये भी बात है, बहुत मुश्किल है। अरे जब ये कमांडो रह चुके हैं ना, डिफेंस फोर्सेस में रह चुके हैं, कहां इनको। तो हम ये देखते हैं कि ये कोविड आ गया। अब कोविड जब आया तब ब्लू व्हाइट पार्टी ने बोला, बेनी गैंट्स ने बोला कि यार छोड़ो, हम नेतन्याहू की लिकुड पार्टी के साथ आ रहे हैं। तो पहले क्या हुआ, ब्लू व्हाइट पार्टी जो है वो नेतन्याहू के खिलाफ खड़ी थी, अब नेतन्याहू के साथ आ गई। तो मैंने बताया ना, जब देश की बात आती है इसराइल में तो ये सब साथ हो जाते हैं, है ना। कोविड नाइनटीन में लड़ने के साथ में जरूरत थी, ठीक है। तो ब्लू व्हाइट पार्टी ये वही हो गया दोस्तों, मतलब बिल्कुल दो ऑपोजिट एकदम, जिनकी बिल्कुल जो आइडियोलॉजी है वो बिल्कुल ऑपोजिट है, ठीक है, वो दोनों साथ में आ गई। तो अभी हम ये देख रहे हैं कि blue white party Benjamin Netanyahu भी, नेतन्याहू ही प्रधानमंत्री हैं। अभी तीन महीने पहले तक ये नहीं पता था कि नेतन्याहू प्रधानमंत्री रहेंगे कि नहीं रहेंगे, लेकिन ब्लू व्हाइट पार्टी जो है नेतन्याहू के साथ आ गई और यहां पे बाकायदा एग्रीमेंट साइन हुआ है कि 18 महीने तक, डेढ़ साल तक नेतन्याहू प्रधानमंत्री रहेंगे और उसके बाद बेनी गैंट्स प्रधानमंत्री रहेंगे। समझ रहे हैं? अब ये चल पाता है एग्रीमेंट की नहीं और आगे क्या होता है हमको देखना पड़ेगा। तो ये Benjamin Netanyahu की कहानी थी। आई होप आपको पसंद आई होगी। कुछ रहे पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.